तो दर्शकों, वार्ड सत्तावन में सर छोटू राम पार्क में हम लोग आ चुके हैं और यहाँ पे हमारे काफ़ी यहाँ पे लोग जुड़ चुके हैं, बुजुर्ग हैं, तो सीनियर सिटीजन हैं।
सीनियर सिटीजन।
इनसे जानने का प्रयास करते हैं कि वार्ड सत्तावन में यहाँ पे मौजूदा पाँच साल में कितने कार्य हुए निगम पार्षद द्वारा, तो जानते हैं ठीक उन्हीं की जुबानी। तो अंकल जी, सबसे पहले आपका स्वागत है हमारे चैनल से जुड़ने के लिए।
हाँ जी, धन्यवाद।
तो अंकल जी, आपका शुभ नाम?
तिलक राज कालरा।
कालरा जी, हमें ये बताइए कि मौजूदा पाँच साल में जो यहाँ से निगम पार्षद है उनके कार्य से आप संतुष्ट हैं या नहीं हैं?
देखो जी, उनका कार्य बहुत अच्छा किया उन्होंने और हम सब संतुष्ट हैं।
हाँ।
सिर्फ इस हमारे पार्क के अंदर कुछ प्रगति नहीं हुई है, बाकी आसपास के उसमें तो सारा ठीक है। हाँ।
अच्छा, मतलब बस ये पार्क की प्रगति नहीं हुई है। जैसे कि यहाँ पे क्या आपको समस्या है?
हाँ। देखो जी, इस पार्क के अंदर ये झोंपड़ी है जहाँ बैठने की जगह उसमें गड्ढे हैं, ऊपर जो वो ये झोंपड़ी बनी हुई है।
अच्छा।
अच्छा, दूसरा ये एक साल हो गया ये सीढ़ी नहीं है यहाँ पे, रेलिंग हटा गई थी, हमने रेलिंग को उठा करके रखा संभाल के, इसको दोबारा लगवा दिया जाए, वो नहीं लगवाई।
हाँ। अच्छा। अच्छा, ये जो रास्ता दिख पा रहा है यहाँ पे क्या प्रॉब्लम थी?
हाँ भाई साहब, यहाँ से बुजुर्ग आदमी चढ़ने में दिक्कत है।
अच्छा।
और उधर जो है अपनी परली साइड पे ये जो पगडंडी बनी हुई है, वहाँ तीन चार पत्थर बीच में से निकले हुए हैं, दो फुट गहरा गड्ढा हो रहा है, आप चाहे तो वहाँ से फोटो भी ले लेना।
हाँ जी। अच्छा। अच्छा।
तो उसमें कभी भी कोई गिर सकता है, कोई हादसा हो सकता है।
अच्छा।
और इस पार्क की प्रॉपरली सफाई नहीं होती है।
अच्छा, इस पार्क की सफाई नहीं होती है।
अभी तीन चार दिन पहले ही करी गई है, अदरवाइज तो वो भी बार बार फ़ोन करने के पड़ा।
अच्छा, ये क्यों करी गई है कि चुनाव नज़दीक है, ये भी हो सकता है मुद्दा?
बिल्कुल यही मुद्दा है। मैंने उनसे कह दिया था, हमने भाई चुनाव में वोट नहीं लेना है क्या?
<laughs> अच्छा, तभी तुरंत कार्रवाई हो गई।
हाँ हाँ
और अ, मैं जैसे आपने ये बोला कि अ, काफ़ी अच्छे कार्य भी हुए हैं, तो अच्छे कार्य अगर मैं आपसे पूछना चाहूँ तो क्या क्या हुए हैं?
भाई देखो, बाकी पार्कों में उन्होंने जो ये अपने क्या कहते हैं झूले वगैरह जो बनवाए ना, जिम वगैरह बनाए हैं, रबड़ की वो कारपेट सी बिछा रखी है चारों तरफ घूमने के लिए।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, रबड़ की चलने में भी थोड़ी अ, तकलीफ जैसे होती है बुजुर्गों को, पैरों में हो जाती है।
हाँ हाँ, बाकी सब पार्कों में है, लेकिन इस पार्क में नहीं है।
अच्छा, इस पार्क में नहीं है। तो दर्शकों, अ, रोहिणी सेक्टर पंद्रह एफ लोग का ये पार्क है सर छोटू राम।
हाँ,
तो यहाँ पे अंकल जी अ, बोलना चाहते हैं, यहाँ पर भी जो एक सिंथेटिक रबड़ के जो फुटपाथ जो हो गए, इससे क्या है कि बुजुर्गों को चलने में तकलीफ होती है, जैसे घुटनों में दर्द रहता है। तो अगर सिंथेटिक फाइबर वाले अगर फुटपाथ जैसा हो जाते तो अंकल की यही मांग है कि वो बनाया जाए।
सीनियर सिटीजन ही आते हैं।
अच्छा, तो अंकल जी आपका क्या नाम है अंकल जी?
रोहतास का देते हैं जी मुझे।
हाँ जी, तो आ, आप भी वही चाहते हैं कि सिंथेटिक यहाँ पे भी फुट फुटपाथ बने?
बिल्कुल यही चाहते हैं जी, हमारे जैसे को तो पैरों में दर्द रहता है।
सबसे पहले ये गेट ये सीढ़ी बननी चाहिए,
हाँ जी।
ये तीनों गेटों के
परले गेट में भी नहीं है, तो इधर से हमें घूम के आना पड़ता है।
अच्छा।
जो मेन गेट है वो गेट भी टूटा हुआ देखो जाके।
अच्छा, मेन गेट टूटा हुआ है, ठीक है। अंकल जी आप बताइए, आपका शुभ नाम अंकल जी?
हम यही आर एन अरोड़ा है और हम यही चाहते हैं इस पार्क का सुधार हो जिससे बस।
सुधार हो जाए। अच्छा, जैसे आप लोग यहाँ पे बैठते हैं, थोड़ा सा एक टाइम स्पेंड करते हैं साथ में।
हम्म।
और हम चाहते हैं इस पार्क का सुधार कर।
आठ दस बंदे सुबह आते हैं, इस झोंपड़ी में बैठते हैं, प्रभु राम की जय जयकार करते हैं, 108 की माला करते हैं, भजन कीर्तन होता है, योगा करते हैं और सारे मेरा दस बारह बंदे हैं हमारे, सुबह आते हैं।
अच्छा। अच्छा, भजन कीर्तन भी करते हैं। अच्छा।
आजकल थोड़ा सर्दी में कम आ रहे हैं, वरना सब आते हैं।
नमस्कार, स्वागत है आप सबका डबल AA News में। इस वक्त मैं मौजूद हूँ रोहिणी सेक्टर 15 एफ ब्लॉक में। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ अभी जो आप जो पीछे जो पेड़ देख पा रहे हैं, ये पेड़ मैं आपको आगे से दिखाने का प्रयास करता हूँ। जो पेड़ की जो शाखाएं हैं, पेड़ की शाखाएं सीधा जो यहाँ पे घर है वहाँ पे जा रही है। तो यहाँ पे लोगों को काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ती है कामकाज करने में। तो और हम सर्वे करने भी आए हैं जो निगम के चुनाव होने वाले हैं कुछ टाइम में, तो पाँच साल में वार्ड सत्तावन में कितना विकास हुआ और कितना विकास नहीं हुआ, क्या यहाँ के लोग यहाँ पे सहमत हैं यहाँ पे जितना विकास हुआ, तो सीधा जानकारी प्राप्त करते हैं। हमारे साथ अंकल मौजूद है। क्या नाम है अंकल आपका?
नरेश कुमार गोला।
नरेश जी, हमें बताइए कि मौजूदा पाँच साल में यहाँ से निगम पार्षद के द्वारा जो कार्य हुए, कितना संतुष्ट हैं आप?
संतुष्ट यहाँ की जनता नहीं है बिल्कुल भी, और सिर्फ पार्क की तो सफाई हुई है, लेकिन नालियाँ भरी पड़ी हैं, पेड़ नहीं कटे हैं।
जैसे ये जो नाली है, आप, आप बताइए कि ये तो नाली बंद ही हो चुकी है।
हाँ, ये ये बंद हो गई है, मतलब धूल मिट्टी जाके।
अच्छा, ये जो नाली जो देख रहे हैं ये, अच्छा बंद ही हो चुकी है।
हाँ, बंद हो चुकी है, आगे सप्लाई नहीं होती, तो जो नाली है वो भी आगे रुकी पड़ी है।
अच्छा। अच्छा।
और सड़क नहीं बनी है पूरे पाँच साल में।
अच्छा।
सिर्फ ये चिकन खुराना के पास एक छोटा सा टुकड़ा बना के, जो एक माथे पे तिलक होता है उसके तरीके से ये यहाँ पे एक सड़क बना दी गई कंक्रीट की।
अच्छा, हाँ।
और उसके सिवा प्रीति अग्रवाल।
यहाँ से कौन है निगम पार्षद? अच्छा, वार्ड सत्तावन से। तो आखिरी बार आपके यहाँ पे मुआयना करने को कब आए थे?
वार्ड सत्तावन मुआयना करने तो एक बार भी नहीं आए मेरे ख्याल।
अच्छा, नहीं जैसा आपने कहा चिकन खुराने के वहाँ पे सिर्फ बनाया गया है।
सिर्फ एक एक सड़क बनी है बस।
अच्छा, यहाँ पे तो स्कूल भी है, ये सर्वोदय विद्यालय स्कूल पड़ता है, तो स्कूल के आसपास तो प्रॉपर्टी वाला सारी चीज़ अच्छे से बनी होनी चाहिए ना, तभी तो बच्चे ठीक से स्कूल जा पाएंगे।
हाँ, नहीं, प्रॉपर्टी तो सब बनी है, लेकिन सड़कों का विकास नहीं है बिल्कुल।
हाँ हाँ, वही सड़कों की बात कर रहा हूँ मैं अभी।
गलियां गलियां और नालियां जो है वो सब बेकार टूटी फूटी हैं और लोगों के वाहन भी ख़राब हो जाते हैं उससे चलने पे, और कई बार गड्ढे में पैर आने से लोग गिर जाते हैं, उनके चोट लग जाती है।
अच्छा, तो अंकल अ, अगर सौ में से एक सवाल पूछा जाए कि वार्ड सत्तावन का कितना प्रतिशत विकास हुआ, तो क्या बोलना चाहेंगे सौ में से?
सौ में से दस प्रतिशत।
अच्छा, बाकी नब्बे परसेंट कहाँ गया?
नब्बे प्रतिशत में आपका हमें निगम पार्षद से नाली, सड़क और ये पेड़ों की छटाई, पेड़ों की छटाई के लिए उनके रजिस्टर में देखना, मैंने कई बार
अच्छा,
कई बार मैंने जो है कंप्लेंटें कर दी हैं।
ये तो काफ़ी मैं बोलना चाहूँगा कि जो दीवारों में एक फांद रहे जो शाखाएं हैं इसकी, तो ये जो लोग रहते हैं ये इसका कुछ विरोध नहीं करते हैं?
हाँ, उनके यहाँ कंप्लेंट करके आते हैं, कोई आता ही नहीं है। छः छः महीने हो जाते हैं, फिर दोबारा कंप्लेंट करते हैं, कोई नहीं आता है।
अच्छा।
जब आंधी चलती है तो मकान को जो है क्षति पहुंच जाती है, मकान का कुछ ना कुछ मतलब टूट फूट हो जाती है, डर लगता है लोगों को, इतनी ज़ोर से आंधी चलती है।
अच्छा।
और ये पेड़ जो है स्कूल में भी जा रहे हैं, स्कूल की बिल्डिंग से भी टच हो रहे हैं और प्राइवेट प्रॉपर्टी से भी, प्राइवेट प्राइवेट से भी टच हो रहे हैं।
टच हो रहे हैं। हाँ, मैं देख पा रहा हूँ ये तो स्कूल में भी जा रहा है पूरा, स्कूल में भी जा रहा है, टच हो रहे हैं।
और यहाँ मेरे ख्याल से वार्ड नंबर सत्तावन में कोई मैंने सड़क बनी हुई नहीं देखी है।
तो एक आखिरी सवाल अंकल मेरा आपसे ये रहेगा कि आने वाले जो निगम के चुनाव है, आप किसकी सत्ता चाहते हैं? भाजपा की दोबारा चाहते हैं, आम आदमी पार्टी की या कांग्रेस की?
ऐसा है, जो अच्छा काम करेगा ना, हम तो उसकी उसको चाहते हैं एमसीडी में।
हाँ। अच्छा।
हाँ, अभी टाइम है तो प्रीति अग्रवाल जी अगर अच्छा काम करेंगी तो हम उनको वोट देंगे, कांग्रेस करेगी अच्छा काम कांग्रेस को वोट देंगे, या आप वाले करेंगे आप वालों को देंगे। जो भी हमारे लिए, पहले पांडे जी थे, पांडे जी बीपी पांडे तो बहुत अच्छा काम किया उन्होंने, बीजेपी के थे, और हमारे विधायक जी हैं वो भी अच्छा काम करते हैं, समझे। हमारे को किसी से गिला नहीं है, लेकिन जनता को अपने काम चाहिए, सफाई, सड़क, नाली, बिजली, पानी।
अच्छा, पार्कों की सफाई ठीक है इधर?
हाँ, पार्क ठीक है अब तो।
पार्क ठीक।
हाँ, पहले थोड़े ऐसे थे, पार्क ठीक,
चलो अच्छी दर्शकों, वार्ड सत्तावन से एक बात अच्छी बात ये आप आई है कि पार्कों की साफ सफाई यहाँ के जो निगम पार्षद है उनसे हुई है।
पार्क ठीक है। कुछ इन्होंने कुछ इन्होंने पार्कों में आ, क्या कहते हैं वो जड़ी बूटी वाले पेड़ भी लगाए हुए हैं।
अच्छा।
हाँ, जिससे मैडम बता रही थी, मैंने एक बार गया था उनके पास, तो वो बता रही थी पार्कों में मैं सुबह जाती हूँ और लोगों से मिलती हूँ और लोगों के आ, मतलब विचार से सहमत हूँ मैं कि पार्क में जो है जड़ी बूटी वाले पेड़ लगे हुए हैं और लोग बताते हैं लगे हुए हैं।
हाँ। लगे हुए।
यहाँ ये जी ब्लॉक के पास भी एक पार्क, उसमें भी लगे हुए हैं पेड़, अच्छा है।
अच्छा। तो दर्शकों, सर छोटूराम पार्क में मौजूद है, एफ ब्लॉक में वार्ड सत्तावन का ये पार्क आ जाता है। तो हमारे साथ बड़ी संख्या में लोग मौजूद है, मैं दिखाने का प्रयास कर सकता हूँ, आपको देख सकते हैं यहाँ पर हर वर्ग के उम्र के यहाँ पे बच्चे भी है, बूढ़े भी है, देख सकते हैं, माताएं भी है, बहनें भी है, देख सकते हैं आप। तो सीधा हम जानने का प्रयास करते हैं अंकल जी। अंकल जी, यहाँ पे एक मैं देख पा रहा हूँ शौचालय नहीं है पार्क में, तो कब से नहीं है शौचालय?
ये पार्क जब से बना है तब से शौचालय नहीं है इस यहाँ।
अच्छा।
और ये है मतलब ये है कि अभी इलेक्शन का समय आ गया तब तो इस पार्क की सफाई हो रही है।
अच्छा।
और इस पार्क की क्या मैं यहीं ये एफ ब्लॉक है पूरी हाँ हाँ पूरी दिल्ली की पूरी मतलब दिल्ली में इलेक्शन हो रहे हैं लेकिन मैं जिस जगह पे हूँ यानी रोहिणी एफ ब्लॉक में सर छोटू राम पार्क में वार्ड सत्तावन में अब यहाँ अभी दो दिन पहले सफाई होनी शुरू हुई है और नहीं तो ये इतना गंदा रहा कि पूछो मत समझेगी तो क्या ये इलेक्शन नज़दीक आ जाते हैं तभी ये सफाई होती है?
अच्छा। पूरी दिल्ली की, पूरी दिल्ली की क्योंकि इलेक्शन तो पूरी दिल्ली में होना है ना। एफ ब्लॉक वार्ड सत्तावन में आ जाता है ये। अच्छा। अच्छा।
समझे तभी काम होता है या पूरे साल जो है साफ सफाई होनी चाहिए एरिया की समझे कि नहीं?
तो अंकल मेरा अब सीधा सीधा सवाल आपसे ये रहेगा कि कुछ ही टाइम रह गया है चुनाव को, तो यहाँ से जैसे भाजपा से पहले निगम पार्षद थे, तो आप किसको वोट देने चाहेंगे, किसकी शब्द आप चाहते हैं, आम आदमी पार्टी की, भाजपा की या कांग्रेस की?
हाँ। नहीं देखिएगा ये तो खैर मैं इस मतलब इस राजनीति से तो मैं दूर हूँ समझे कि नहीं?
अच्छा।
कि कहने का मतलब यह है कि सरकार जो काम करेगा हाँ जो काम करेगा उसको वोट जाएगा समझे कि नहीं?
मतलब एक तरीके से जो कार्य करेगा, जो कार्य करेगा उसी को वोट जाएगा।
ये नहीं है कि आप जो है मतलब किसी पार्टी विशेष से वो हो या व्यक्ति विशेष से वो हो ऐसा नहीं है बल्कि ये है कि जो काम करेगा वो ही वोट जाएगा।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। उसी को वोट जाएगा, ठीक है। तो दर्शकों यहाँ पे और भी काफ़ी ये हमारे साथ यंगस्टर हैं, इससे भी जानने का प्रयास करते हैं कि हमारा आपसे अ, सवाल ये है कि वार्ड सत्तावन हम यहाँ पर है, तो कार्य जैसे यहाँ पे मिक्स बाइट है, ये कुछ सपोर्ट में है यहाँ से पार्षद के, कुछ सपोर्ट में नहीं है, तो आप सपोर्ट में है या अगेंस्ट में है?
राजनीति में मत वो करना।
नहीं हम तो सपोर्ट में ही हैं भाई।
मतलब कार्य की बात की जाए, पाँच साल में जो कार्य कितना कितना प्रतिशत विकास हुआ है यहाँ पे?
देखो अगर हम रोहिणी की बात करें इस तो यहाँ रोहिणी के अंदर तो देखो वो फैसिलिटीज़ हैं सारी कि रोड की भी सफाई होती है और सड़कें भी ठीक हैं लेकिन रोहिणी के बाहर वो फैसिलिटीज़ नहीं है।
हाँ जी। अच्छा।
यहाँ तो ठीक है हिसाब किताब यहाँ तो पार्क भी हैं बच्चों के लिए और ये छोटी मोटी बातें होती हैं कि भाई
हाँ जी।
पार्क मेंटेनेंस
टॉयलेट और ये
हाँ जी, लेकिन यहाँ पे शौचालय भी होना चाहिए, यही मांग है।
हाँ। ठीक है। शौचालय होना चाहिए।
हाँ ये ये होना चाहिए बिल्कुल।
जैसे यहाँ पे मैं देख पा रहा हूँ भारी संख्या में बुजुर्ग यहाँ पर एक टाइम
हाँ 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 शौचालय
हाँ
स्पेंड करते हैं।
होना आवश्यक।
और बाकी अगर पार्टी की बात करें तो आप आप जो है पार्टी उन्होंने कौन सा कुछ कर लिया?
अच्छा, मतलब किसी पार्टी का सपोर्ट नहीं करते हैं आप, बस जो कार्य करेगा उसी का सपोर्ट है।
एम नहीं नहीं किसी भी पार्टी का सपोर्ट नहीं करते। बिल्कुल बिल्कुल डेवलपमेंट।
डेवलपमेंट पे चले।
तो दर्शकों यहाँ से काफ़ी बातें सामने आ रही हैं। वार्ड सत्तावन में आज हम आए थे सर्वे करने, तो यहाँ पे काफ़ी मिक्स बाइट मिली है। कुछ लोग यहाँ से जो निगम पार्षद के जो कार्य थे, कोई उनकी एक मैं बोलना चाहूँगा प्रो प्रोत्साहन कर रहे हैं, तो कोई अगेंस्ट में जा रहे हैं। तो यहाँ से सर छोटू राम पार्क से एक बात सामने आई है कि यहाँ पे जो बुजुर्ग हैं उनका कहना है यहाँ पर एक शौचालय भी होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे लगभग अस्सी नब्बे की एज के यहाँ पे सारे सीनियर सिटीजन आते हैं, तो उनको काफ़ी प्रॉब्लम होती है।
तो दर्शकों, आपकी इस खबर को लेकर के क्या राय है, आप कमेंट बॉक्स के जरिए जरूर अपनी राय दे सकते हैं। साथ ही आप हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलिए। तो इन्हीं शब्दों के साथ मैं शोभित सैनी मेरे सहयोगी गुड्डू के साथ देखते रहिए AA News.